जहाँ तक भारतीय संस्कृति की बात है तो भारतीय संस्कृति विश्ववर्णीय संस्कृति है। विश्वस्य सर्वेषु देशेषु प्रवर्तमानासु अनेक विधासु संस्कृतिषु श्रेष्ठा प्रेष्ठा ज्येष्ठा चास्ति भारतीया संस्कृति। इसलिए हमारी भारतीय संस्कृति श्रेष्ठ है, विश्ववर्णीय है, पूरे विश्व में उसका आदर होता है हमारी संस्कृति का। कोई एक ऐसी शक्ति हमारी भारतीय संस्कृति में है जो पूरा विश्व उसका लोहा मानता है। भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, तो सोने की चिड़िया सोने के कारण नहीं कहा जाता था। भारतीय संस्कृति एक ऐसी संस्कृति है जिसका सबका सादर है, आदर है, सबका समादर है जिसमें, और सब उसमें समाहित हो जाते हैं। सबका पोषक करने, सबका पोषण करने वाली हमारी संस्कृति है ये। भारत एव गंगा सदृशी सरिदस्ति या स्वेन मधुरेण पवित्रेण पयसा न केवलम शरीराणि इंद्रियाणि मनांसि बुद्धिंचापि संस्कृत्य तान ब्रह्मी करोति। हमारे भारत देश में ही गंगा जैसा ब्रह्मद्रव प्रवाहित होता है, यमुना जी जैसा ब्रह्मद्रव प्रवाहित होता है, नर्मदा जी जैसा ब्रह्मद्रव प्रवाहित होता है, और कहीं ये प्राप्त नहीं होगा। हमारा, हमारी भारतीय संस्कृति प्रत्येक कंकर में शंकर की भावना करके उसकी पूजा करता है। हमारी भारतीय संस्कृति वृक्ष में गवि सुनि स्वपाके च किम बहुना आब्रह्मस्तंभ पर्यन्तेषु पदार्थ जातेषु परमात्मानं भावयति। ऐसा भारतीय संस्कृति विश्ववर्णीय संस्कृति। ये विश्व का, विश्व पूरी, पूरा विश्व इस संस्कृति का आदर करता है, क्योंकि हम वृक्ष की पूजा करते हैं, हम गौ माता की पूजा करते हैं, हम पत्थर में परमात्मा की पूजा करते हैं, हम नारी की पूजा करते हैं, स्त्री की पूजा करते हैं। पूरे विश्व में लगभग जितने दो सौ छप्पन देश हैं, उन किसी भी देश में कोई एक ऐसा देश नहीं होगा जिसकी संस्कृति में स्त्री के पैर धो करके चरणोदक पिया जाए। भारत में ऐसा होता है, पुत्र अपनी माँ के जन्मदिन पर उनके चरण पखार करके और उसका चरणोदक पान करता है। हाँ, नवरात्रि में अष्टमी को कन्या भोजन होता है, तो कन्याओं के पैर पखार करके यजमान उनका चरणोदक और यजमान पत्नी और यजमान पुरुष कन्याओं का चरणोदक ग्रहण करता है। ये भारत में और कहाँ मिलेगा आपको? हमारे यहाँ तो गाय के गोबर से गणेश जी बना करके सत्यनारायण की पूजा हम कर लेते हैं, सुपारी में पूजा कर लेते हैं। अध्यारोपापवादाभ्याम, अध्यारोप और अपवाद से हम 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 गोबर में गणेश जी को यानी परमात्मा को सिद्ध कर लेते हैं। ये हमारी संस्कृति है, इसलिए हमारी संस्कृति पूजनीय संस्कृति है और इसका आदर प्राचीन काल से, आज से नहीं, प्राचीन काल से चला आ रहा है। इसी संस्कृति पर एक समय जब ऐसा आया 2525 वर्ष पहले, आज से 2525 वर्ष पहले, जब आ, हमारी संस्कृति पर, वैदिक संस्कृति पर कुठाराघात होने लगा, ये कहा जाने लगा वेदाः अप्रमाणम, वेद प्रमाण नहीं है, अनीश्वरवाद फैल गया, यज्ञ यज्ञादि बंद हो गए और और वैदिक संस्कृति में पाखंड का आ, पाखंड का विद्वेष फैला दिया गया, बौद्धों ने ब्रह्म विद्वेष फैला दी फैला दिया, स्त्रियां बाल खोल करके घूमने लगीं, बौद्ध भिक्षु बनने लगीं और भारतीय संस्कृति का टुकड़े टुकड़े करने का षड्यंत्र प्रारंभ हो गया। तब ऐसे कठिन समय में देवताओं की सभा हुई और देवताओं ने देवाधिदेव महादेव से प्रार्थना की। आ, भगवान शंकर शंकराचार्य के रूप में अवतरित हुए और उन्होंने वैदिक धर्म की पुनर्स्थापना की। और तब से लेकर के आज तक चारों पीठों में, चतुष्पीठों में श्री शंकराचार्याद आरभ्य अद्य प्रभृतीनां तत्पीठाधिष्ठितानां शंकराचार्याणाम अवदानं नैव शक्यो विस्मारयितुम। चारों मठ भारतीय संस्कृति के पोषक बने हुए हैं और एक किला, वैदिक किला स्थापित किया था भगवत्पाद आद्य शंकर ने। वो आज भी अपनी मजबूती के साथ खड़े होकर के हमारे हिंदू धर्म, सनातन धर्म की रक्षा कर रहा है।